नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज मैं दो तीन नए प्लांट लगा रही हूँ और कुछ गार्डन में और भी काम करूँगी तो वही आपको दिखाऊँगी। आज मैं जो प्लांट लगा रही हूँ, एक तो ये एलिशियम का प्लांट है। अगर आप सर्दियों में ऐसा पौधा लगाना चाहते हैं जिसमें बहुत अच्छी खुशबू हो तो आप ये पौधा लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छी खुशबू होती है इसके फूलों में। इसके फूल छोटे-छोटे होते हैं लेकिन गुच्छों में खिलते हैं और इतनी अच्छी खुशबू आती है कि मैंने जब से इसको लेकर आई हूँ पूरी बालकनी में खुशबू ही खुशबू हो गई है। तो एक तो ये प्लांट लिया है और ये लगभग तीस या पैंतीस रुपये का आया है। और एक ये पिटूनिया का जो डबल वाला प्लांट है ये मैंने लिया है। इसमें जो फूल है वो डबल लेयर में खिलता है, तो काफ़ी बड़ा और सुंदर सा इसका फूल है। ये चालीस रुपये का पौधा है। तो अभी मैं इनको लगाऊंगी। सबसे पहले तो ये जो डबल वाला जो पिटूनिया है इसकी जड़ मुझे काफ़ी लंबी लग रही है, नीचे तक निकल रही है गमले में से, तो मैं सोच रही हूँ इसको थोड़े बड़े गमले में लगा दूँ ताकि अच्छे से फैले। तो पहले मैं इसको निकाल लेती हूँ। देखिए साथ ही मैंने सारे गार्डन के जितने भी ख़राब फूल थे, सूख जाते हैं, वो सब काट दिए हैं। जब काटते हैं तो नीचे से नई कलियां भी जल्दी निकलती हैं और कुछ ख़राब पत्तियां, ख़राब फूल, ये रोज़ गार्डन में से छोटी सी बालकनी है लेकिन खूब सारे निकलते हैं। तो ये सब सफाई मैंने कर दी है पेड़ पौधों की। अभी इसको निकालती हूँ और देख लेते हैं इसको। चिकनी मिट्टी में देखिए लगा हुआ है बिल्कुल। जब ऐसे प्लांट लगे होते हैं तो इनको अगर हम ऐसे ही लगा दें तो ये ठीक तो रहेंगे, एकदम मुरझाएंगे नहीं, लेकिन जैसे ही थोड़ा सा भी पानी हुआ इसमें जम जाता है और बहुत जल्दी पौधा हमारा ख़राब हो जाता है। तो कैसे भी करके इस चिकनी मिट्टी को मैं थोड़ा-थोड़ा करके निकालूंगी। अगर आपसे नहीं निकलती तो आप ऐसे ही लगा दीजिए इसको। वैसे भी ये पिटूनिया दो तीन चार महीने का ही प्लांट है, उसके बाद तो गर्मियों में ये चलता नहीं है। तो मैंने इस तरह से इसकी चिकनी मिट्टी जहाँ तक हुई पूरी निकाल दी है और अब इसको मैं अच्छी मिट्टी में लगा रही हूँ। इस मिट्टी में मैंने सैंड मिक्स किया है और मिट्टी और कंपोस्ट बराबर मिला लिया है तीनों को, और इस मिट्टी में मैं इसको लगा रही हूँ। सैंड की जगह आप कोकोपीट भी ले सकते हैं। तो देखिए बड़े गमले में मैंने इसको लगा दिया है और अब मैं इसमें पानी दे दूँगी। जब भी आप कोई नया पौधा लगाते हैं, रिपोर्ट करते हैं, तो एक बार अच्छे से पानी देने के बाद दोबारा जब तक पानी ना दें जब तक मिट्टी सूखे ना, वरना पौधा ख़राब होने के चांस रहते हैं। तो एक बार अच्छे से पानी दे दिया और दोबारा उसको थोड़ा मिट्टी को सूखने दें और इसको एक दो दिन हल्की सी धूप में रखें, उसके बाद हम इसको धूप में रख सकते हैं। तो बस ये जल्दी से पूरे गमले में फैल जाए और बहुत अच्छे से चले। देखिए इसको मैंने लगा लिया है। ऐसे ही एक और छोटा वाला पिटूनिया रखा है, उसको भी मैं बास्केट में लगा देती हूँ। तो ये पिटूनिया के दो प्लांट मैंने लगा लिए हैं और ये सस्ते ही आते हैं पौधे और कितने सुंदर लगते हैं। बीस तीस रुपये में आराम से नर्सरी पर मिल जाते हैं। सर्दियों के लिए बहुत ही बढ़िया प्लांट है। अभी मैं ये एलेशियम वाला पौधा लगा लेती हूँ।
जब भी मैं कोई नया पौधा नर्सरी से लाती हूँ तो अगर वो चिकनी मिट्टी में लगा हो तो मुझे बड़ा ही अजीब सा लगने लगता है जब तक उसकी मिट्टी में हटा ना दूँ और उसको नई मिट्टी में ना लगाऊँ। पता नहीं क्या प्रॉब्लम होती है, लेकिन ऐसे ही वो पौधा मुझसे लगाया ही नहीं जाता है। तो बस ये मेरी प्रॉब्लम है, तो इसलिए पूरी कोशिश करती हूँ कि मिट्टी जितनी हो सके चिकनी वाली निकल जाए और उसको अच्छी सॉफ्ट मिट्टी में लगाऊँ। और प्लांट खुश होकर चल भी जाते हैं नई मिट्टी में। तो देखिए धीरे धीरे करके चिकनी मिट्टी में जड़ों से हटा रही हूँ, बहुत ही आराम से। ज़्यादा मैंने नहीं हटाई है क्योंकि ये मुझे ज़्यादा हार्ड मिट्टी नहीं लग रही है, ज़्यादा चिकनी, बहुत आराम से निकल गई, तो इसलिए मैंने थोड़ी सी छोड़ दी है इसमें। अब इसको अच्छे से मैं लगा दूँगी। इसको भी मैं थोड़े बड़े गमले में लगा रही हूँ ताकि अच्छे से फैल जाए और अच्छा चले। इसके लिए भी सेम ही मिट्टी मैंने ली है, कंपोस्ट बराबर मिलाया है, सैंड है और थोड़ी सी मिट्टी है। तो देखिए इस तरह से गमले में लग गया है। अब पानी दे देंगे और इसको भी मैं साइड कर देती हूँ। पौधों का काम करते हुए टाइम का पता ही नहीं चलता है। अभी मुझे जल्दी से खाना बनाना है और बाकी का काम मैं बाद में करूँगी। तो देखिए अभी मैं दोबारा से आ गई हूँ और मैं यहाँ पर कुछ कोलियस की कटिंग्स लगा रही हूँ। एक कोलियस की जो ब्रांच है वो ख़राब सी हो रही थी, तो उस ख़राब ब्रांच से कट करके मैंने कुछ कटिंग्स निकाल ली हैं और ये कटिंग्स मैं इस गमले में लगा रही हूँ। फेंकने से तो अच्छा है कि उसकी कुछ कटिंग्स लगा दें और हमारे तीन चार पौधे ये अच्छे से बन जाएंगे। जब भी कटिंग्स अभी जैसे कि ठंड का मौसम है लगाते हैं तो बिल्कुल स्प्रे से ही पानी दीजिए, बस मिट्टी में हल्की हल्की सी बस नमी रहनी चाहिए, क्योंकि जैसे थोड़ा सा पानी ज़्यादा होगा तो हमारा ये कटिंग्स गल जाएंगी। तो बिल्कुल बस मैंने हल्का हल्का सा पानी छिड़क दिया है और इसको हम छाया में रखेंगे। तो ये मेरी कटिंग्स भी लग गई हैं अभी। इसको सैंड मिक्स मिट्टी में लगाया है कटिंग को मैंने। और ये मेरा कड़ी पत्ता का प्लांट है जो काफ़ी लंबा हो गया है और पत्तियां भी ऊपर इस पर अच्छी आ रही है, लेकिन मुझे इसको घना करना है, इसलिए आज मैं इसको कट कर रही हूँ। कट करने का यही फ़ायदा है कि हमारी कई ब्रांच इसमें से निकल जाएंगी, तो इसलिए आज बहुत ही कैड़ा मन करके मैं इसको कट करूँगी। पत्तियाँ मैं यूज़ में ले लूँगी और जल्दी ही अभी एक दो महीने में इसमें से ब्रांचेस निकलना शुरू हो जाएंगी और फिर फरवरी के बाद अच्छा मौसम आएगा तो ये अच्छे से ग्रोथ करेगा। तो इसको मैं हाथ से देखिए कट कर रही हूँ। कट करने के बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि अब जल्दी इसमें चारों तरफ से ब्रांचेस निकलेंगे और हमारा पौधा बहुत घना हो जाएगा। तो कभी-कभी बहुत ही कठोर मन करके ऐसे भी पौधे को कट करना पड़ता है। तो ये जो थर्माकोल की कुछ गोली सी पड़ी है, ऊपर से एक बच्चा रहता है उसने शायद ऊपर से डाल दिए हैं और कुछ नहीं है ये। तो मैं इसकी सबसे पहले गुड़ाई कर रही हूँ और गुड़ाई करके इसमें एक तरफ से गड्ढा करेंगे और पूरे इसके चारों तरफ हम अच्छे से वर्मी कंपोस्ट डाल देंगे। खाद डाल देनी है बढ़िया से ताकि ये ग्रोथ बहुत ही बढ़िया तरह से करे।
खाद को हमें इस तरह से गड्ढा करके डालना है और उसके ऊपर मिट्टी डाल देनी है, अच्छे से दबा देना है इसको ताकि ये अंदर रहे मिट्टी के जड़ों के आसपास और काफ़ी लंबे टाइम तक धीरे धीरे हमारे पौधे को पोषण देता रहे। तो देखिए मिट्टी से पूरा ढक दिया है, चारों तरफ मैंने खाद दे दिया और अब अच्छे से मैं पानी दे दूँगी तो अब तुरंत ये जड़ों तक जाएगा और एक दो महीने में हमारे पौधे से नई ब्रांचेस निकलना शुरू हो जाएंगी। तो जल्दी से ये पौधा घना हो जाए, जल्दी ही मैं इसका अपडेट आपको दिखाऊंगी जैसे ही इसमें से ब्रांचेस निकलेंगी। तो आज का काम आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, bye, जय सिया राम।